चैत्र मास के कृष्ण पक्षुकी सब्तमी को शीतला सब्तमी की रूप में मनाया जाता है और इसके अगले दिन शीतला अश्टमी मनाई जाती है ये त्योहार होली के आठ दिन बाद आता है इसी को लेकर इंदाओर के प्रसिद शीतला माता मंदिर में भक्तों की भारी भीर देखिया MP News की एक कास रिपोर्ट और सुबह शीतला माता की पूजा कर प्रसाद के रूप में ग्रहन किया जाता है। वहीं यहां आई महिला श्रद्धालों ने बताया कि ये त्योहार घर में सुख शांती के लिए किया जाता है। साथ ही इस दिन वृत रखने और पूजा करने से व्यक्ति को चेचक खसरा जैसे रोगों का प्रकोप नहीं रहता। पूजा घर और परिवार के लिए की जाती है थंडा बनाया जाता है। बच्चों को कोई विमारी या रोग नहीं होता सबी सुख शांती बनी रहती है घर में। बहुत बेटे आपने सब अच्छे से रहेरे परिवार एकता से रहें। पुरे दिन और रात बर जक्न पूजा होती है थंडे मोसम में होती है ताकि बीमारीयों से मुक्ती मिले और हमारा देश परिवार सब सुरक्षित पर रहे हैं आपको बता दे कि ऐसी मानिता है कि शीतला माता को ठंडी चीजे बहुत प्रिय होती है इसलिए शीतला सब्तमी और अश्टमी को ठंडी चीजों का भोग लगाया जाता है Bureau Report, MP News, Indore